दोस्तों आज की जो वैकेंसी है वो Esaf small finance bank की तरफ से निकाली गई है। दोस्तों Esaf small finance bank की तरफ से अलग अलग पोस्ट और अलग अलग लोकेशन के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए आप घर बैठे ऑनलाइन तरीके से अप्लाई कर सकते हैं और दोस्तों दिए गए इंटरव्यू लोकेशन पर जाके अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। अब कौन कौन से लोग अप्लाई करेंगे, क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है कि आप अप्लाई करेंगे ताकि आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, सारा कुछ आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। बस आप इस वीडियो के साथ बने रहें और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर प्रतिदिन आपको इसी प्रकार के जॉब से संबंधित वीडियो देखने को मिलेंगे। दोस्तों इस वेबसाइट पर आने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप Esaf small finance bank के इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। जैसे ही दोस्तों आप इस वेबसाइट पर आएंगे तो आपको स्क्रॉल करके सबसे पहले नीचे जाना है। दोस्तों नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर डेट देखने को मिल रहा होगा, ये वैकेंसी आई हुई है, यह 9 मार्च 2023 यानी कि आज के डेट में यह वैकेंसी आई हुई है। अप्लाई करने का जो डेट है वह है आपका 9 मार्च 2023 यानी कि आज से आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना शुरू करेंगे। दोस्तों Esaf small finance bank की तरफ से तीन अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों पहला जो पोस्ट है वह आपका सेल्स ऑफिसर का, दूसरा जो पोस्ट है वह आपका ब्रांच ऑपरेटिंग मैनेजर का और दोस्तों तीसरा जो पोस्ट है वह आपका कैशियर का। दोस्तों सेल्स ऑफिसर पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है आपका 10+2 रखा गया है और इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है आपका 20 साल से लेकर 30 साल के अंदर आपका एज होना चाहिए और इस पोस्ट के लिए फ्रेशर और एक्सपीरियंस वाले दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ब्रांच ऑपरेटिंग मैनेजर पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है आपका ग्रेजुएशन रखा गया है और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए आपके पास कम से कम 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी माइक्रो फाइनेंस या फिर बैंकिंग सेक्टर में काम करने का, और साथ ही साथ आपके पास MS Excel और MS Office का भी अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए, तभी जाकर दोस्तों आप ब्रांच ऑपरेटिंग मैनेजर पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है आपका 20 साल से लेकर 30 साल के अंदर आपका एज होना चाहिए। दोस्तों अगला जो पोस्ट है वह है आपका कैशियर का और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है आपका ग्रेजुएशन रखा गया है और इस पोस्ट के लिए भी आपके पास कम से कम 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी जाकर दोस्तों आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है आपका 20 साल से लेकर 30 साल के अंदर आपका एज होना चाहिए। तो तीनों पोस्ट के लिए जो आपका सिलेक्शन होगा वो सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। दोस्तों सैलरी के बारे में अभी कुछ बताया नहीं गया है, जब आप इंटरव्यू दीजिएगा तो आपका इंटरव्यू कैसा जाएगा उस हिसाब से आपका सैलरी तय किया जाएगा और आपको उसी वक्त बता दिया जाएगा कि आपको इतना सैलरी दिया जाएगा। तो अगर आप उस सैलरी से संतुष्ट हैं तो आप जॉब कीजिएगा और अगर आप उस सैलरी से असंतुष्ट हैं तो आप उस जॉब को नहीं कीजिएगा। दोस्तों आपके लिए कोई भी प्रेशर नहीं है कि आपको इस जॉब को करना ही है। दोस्तों तीनों पोस्ट के लिए आप ऑनलाइन तरीके से अप्लाई करेंगे। अब कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए वो सारा हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों तीनों पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए आपके पास एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो होना चाहिए, लास्ट क्वालिफिकेशन का मार्कशीट होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए।
रिज्यूम होना चाहिए और एक बाइक होना चाहिए। दोस्तों ये सारे चीज़ आपके पास होने चाहिए, तभी जाकर दोस्तों आप इस तीनों पोस्ट में से किसी एक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह है आपका 14 मार्च 2023 और दोस्तों इंटरव्यू का जो एड्रेस है वह है आपका विदिशा मध्य प्रदेश का। और दोस्तों नीचे में कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी दोनों दिया गया है, आप इस ईमेल आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर के जरिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आपको बता दिया जाएगा कि आपका इंटरव्यू कहाँ पर लिया जाएगा।